हेई, welcome back to our channel दोस्तो आज की इस फिडियो में आपको बाताऊंगा how to fix network problem अगर आपके phone पे किसी भी company का sim card insert है और उसमें network नहीं आ रहा है तो इसे ठीक कैसे करें दोस्तो मैं आपको step by step settings बाताऊंगा तो आप follow करते रहिए सबसे पहले आपको phone के settings में जाना होगा settings को खोलते ही कुछ इस तरह के interface दिखाई देगा next यह पे connection and sharing में जाना है उसके बात नीचे नीचे आईए यह पर और एक option मिलेगा reset, wifi, mobile network and bluetooth इस पर click काना है दोस्तो कभी-कभी हमारे phone में गलती से network settings change हो जाता है या फिर network IC में अस्ता ही 3D दिखाई देते है जिसे हम सेफ network settings को reset करके ठीक कर सकते है network settings को reset मारने से पहले मैं आपको बता दू कि इसमें आपका connected wifi network pairing Bluetooth device भी reset हो जाएगा लेकिन आपके phone में जितने साड़े data था वह safe रहेगा next उस SIM card को select करना है जिसमें network नहीं आ रहा है network settings को reset मारने के लिए reset setting पर click करेंगे उसके बाद OK कर देना है network reset करने से आपके phone पर network signal तो आ जाएगा लेकिन इस phone को एक बार reset कर लीजिए reset का मतलब है phone को एक बार switch off करके on करना दोस्तो बेसिकरी network settings को reset मारने से हमारा जो problem है ओ दूर हो जाता है अगर फिर भी आपको problem solve नहीं हो रहा है तो आप next step को follow कर सकते है second step में आप इस phone को switch off करके SIM slot change कर दीजिए मतलब SIM slot 1 में जो SIM card है उसे SIM slot 2 में डाल दीजिए और second SIM card को SIM slot 1 में insert कीजिए उसके बाद आप switch on करके देख सकते है network आ रहा है कि नहीं अगर SIM slot change करने से आपका mobile पर network आ जाते है तो बहुत बढ़िया अगर नहीं आते है तो आप मान के चलिए आपका SIM card खाराव हो गया है या फिर आपके mobile का network आपका यसी damage हो चुका है तो दोस्तों उम्मीद करते हो कि एफ वीडियो आपके लिए बहुत हेलफुल था हमारे वीडियो देखने के लिए आपको बहुत बहुत सुक्रिया